आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel mom dad and baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं गर्भावस्था में कटहल खाने के फ़ायदे के बारे में। यह जानकर आप बेहद चौंक जाएंगे कि जिसे खाने से लोग मना करते हैं उसके खाने के फ़ायदे कितने हैं। यह आपके बच्चे को तंदुरुस्त रखता है और इसके साथ-साथ और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। वीडियो को अंत तक देखिए, काफ़ी अच्छी जानकारी आपको मिलने वाली है। pregnancy के वक्त हर माँ को यही चिंता रहती है कि उसका होने वाला बच्चा तंदुरुस्त पैदा हो। साथ ही कई महिलाएं यह भी सोचती है कि उनका वजन हद से ज़्यादा न बढ़ जाए, क्योंकि pregnancy के दौरान बढ़े हुए वजन को कम करने के लिए उन्हें काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है। अगर आप भी इसी कसमकश में हैं तो आपके लिए कटहल का सेवन बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। कटहल में सैचुरेटेड फैट, कोलेस्ट्रॉल और सोडियम, आयरन, विटामिन ए और सी समेत कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये बच्चे के विकास के साथ गर्भवती स्त्री को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। कई बार pregnancy के दौरान इन्फेक्शन का खतरा रहता है, ऐसे में होने वाले बच्चे का स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। अगर आप इससे बचना चाहती हैं तो कटहल का सेवन जरूर करें, क्योंकि इसमें मौजूद विटामिन सी शरीर में मौजूद विषैले तत्वों को बाहर निकालती है। गर्भावस्था के दौरान हार्मोन्स में काफ़ी बदलाव होते हैं, जिसके चलते मूड स्विंग होती रहती है। हार्मोन्स की गड़बड़ी को रोकने के लिए कटहल का सेवन बहुत लाभकारी होता है। प्रेग्नेंट महिला को एक दिन में कम से कम आधा किलो कटहल खाना चाहिए। कटहल में कई पोषक तत्व होते हैं। इसके सेवन से भ्रूण का विकास अच्छे से होता है, जिसके चलते बच्चा स्वस्थ पैदा होता है। कटहल में मौजूद विटामिन्स के चलते होने वाले बच्चे की आंखों की रोशनी बहुत तेज होती है, साथ ही उसके बाल भी बहुत अच्छे निकलते हैं। कटहल में जिंक, कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम और बीटा कैरोटीन जैसे मिनरल्स पाए जाते हैं। इसलिए कटहल को उबालकर या भाप में पकाकर खाने से होने वाला बच्चा हेल्दी होता है, साथ ही उसकी इम्यूनिटी भी बेहतर होती है। चूँकि कटहल एक रेशेदार फल है, इसलिए इसे खाने से पाचन क्रिया दुरुस्त रहती है। इससे पेट का संक्रमण भी नहीं होता है। बहुत सी महिलाओं को pregnancy के दौरान वजन बढ़ने की भी चिंता रहती है। इससे छुटकारा पाने के लिए भी कटहल एक बेहतरीन स्रोत है। चूँकि इसमें सोडियम और सैचुरेटेड फैट नहीं होता है, इसलिए ये वजन को नियंत्रण में रखता है। कटहल एनर्जी का भी बेहतर स्रोत है। अगर रोज़ाना 300 से 500 ग्राम कटहल को भाप में पकाकर या कच्चा खाया जाए तो महिला को काफ़ी ताकत मिलती है। इससे थकान और कमजोरी भी दूर होगी। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से आपका शुक्रिया। मैं हर एक कमेंट पढ़ती हूँ। अगर आपके मन में भी कोई सवाल है तो हमसे पूछना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आपके सुखद pregnancy की कामना करती हूँ।